आज की इस वीडियो में हम एक सुन्दर सा पोटली बैक बनाएंगे और इस बैक को बनाने के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है इसकी लंबाई मैंने 7 इंच लिया है और चोड़ाई लिया 13 अब हम यहां से 2.5 इंच की दूरी पर निशान लगाएंगे और इसकी कटिंग कर ल लेस के बीच में एक लेस लगानी है तो यहां पर तक्रीबन 2-3 इंच चोड़ी लेस आपको लेनी है अगर आपके पास इस तरह की लेस नहीं है तो आप ब्रॉकेड वाला फैब्रिक भी यहां पर लगा सकते हैं और अगर आपको सिंपल पोटली बनानी है तो आप प्लेन क पोटली वाला गोटा अटैज कर रहे हूं और इसके नीचे की तरफ में थोड़ा सा चोड़ा गोटा इस तरह अटैज कर लूँगे यहां पर आप अपनी पसंद की कोई भी लेस लगा सकते हैं या फिर अगर आपके पास कुछ लेस के पीसे बचे हुए हैं तो उनको भी आ कपड़ा भी लाइनिंग की तरह इस्तामाल कर सकते हैं लेकिन मैंने लेस के साथ मैचिंग कलर की लाइनिंग लिए हैं अब इसके साइज की ही हम लाइनिंग काट लेंगे और इसके उपर अब हम निशान लगाएंगे तो उपर से 1.5 इंच की दूरी पर इस तरह एक सीधी लाइन हम ड्रॉ कर लेंगे अब साइट से हम एक इंची टेप जितनी दूरी पर निशान लगाएंगे इस तरह दोनों तरफ निशान लगा लेंगे और अब हम इसे सिलेंगे तो इस तरीके से हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है अब हम साइट से एक्स्टा कपड़े को काट देंगे और यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे अब हम इसे पलट के सीधा करेंगे इस तरह से किसी नुकीली चीज़ की हेल्प से हम अच्छे से इसके कोने बाहर की तरफ निकाल लेंगे और अब हम इसको अच्छे से प्रेस करेंगे पोटली के दोनों पल्लों को हम इसी तरह से तयार कर लेंगे और इसके साइट पर हम सिलाई लगा लेंगे इस तरह से सिलाई लगाने के बाद उपर वाला जो हिस्सा है इसे हम इस तरह फोल्ट करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से इस भाग में बाद में हम डोरी डालेंगे तो इस तरह से पोटली के दोनों पीसिस को मैंने तयार कर लिया है और अब हम इन्हें एक दूसरे के उपर रखेंगे इस तरह से और इसके साइड पर हम सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल सीधी सीधी सिलाई हमें यहाँ पर लगानी है आप चाहें तो पहले चौक से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लीजिए और उसके बाद उसके उपर सिलाई लगाईएगा साइड से अब हम एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे और एक सिलाई हम इसके नीचे भी लगाएंगे अब हम इसको सीधा कर देंगे यहाँ पर पाउच हमारा बन कर तयार हो गया है अब हम इसके अंदर डोरी डालेंगे डोरी को हम इस तरह से डालेंगे कि डोरी खींचते ही या आसानी से बंद हो जाए और खुल भी जाए तो कोई भी रेडिमेट डोरी यहां पर आप ले लिजिए आप चाहें तो हाथ की बनी हुई डोरी भी ले सकते हैं इस पोटली में हम दो डोरियां डालेंगे एक डोरी को हम एक तरफ से डालेंगे इस तरह से और दूसरी डोरी को हम दूसरी तरफ से डालेंगे तो यह वाली डोरी हम इस तरफ से डालेंगे इस तरह से डोरी डालने पर इस पोटली को खोलना और बंद करना बहुत आसान हो जाएगा यह देखिए यहाँ पर डोरी को खीचते ही यह आसानी से बंद हो जाएगी और इस तरह से यह खुल जाएगी अब हम दोनों डोरीयों के साइड में लटकन लगा लेंगे तो बिल्कुल सिंपल सा टैसल मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कपड़े से ही बना कर आप चाहें तो थोड़ा बीड्स वाला या थोड़ा हैवी लटकन भी इसके साइड पर लगा सकते हैं तो इस तरह से अब हम आगे से लटकन को गुलाई में काड़ देंगे और बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरी डोरी पर भी लटकन लगा देंगे तो इस तरह बहुत यासान तरीके से ये पोटली बन कर तयार हो जाती है आप इस पोटली को किसी भी साइज में बना सकते हैं अगर आप चाहें तो इससे और ज़्यादा छोटी पोटली भी बना सकते हैं जिसमें आप अपनी जूलरी को स्टोर कर सकते हैं और थोड़ी बड़ी पोटलियां भी आप बना सकते हैं तो गाइज आज के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बैल आइकन को भी दबालें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के अपडेट्स मिल सकें और इसके साथ ही आप मुझे फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन वाक्स में दिया है तो गाइस थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग बाई बाई